पराये धन पर लक्ष्मी नारायण बनना अब कुछ देशों को बड़ा ही महंगा पड़ रहा है। बीआरआई के जरिए चीन ने दिखाए थे बड़े-बड़े सपने और अब चीन ने उन सपनों को दिखाकर देशों को लूट लिया है। और लूटे पीटे देश जब चीन का साथ नहीं दे रहे हैं तो चीन बदले में क्या कर रहा है? म्यांमार को भारत की तरफ आता देख अब चीन हो गया है कठोर और म्यांमार से रख दी है नई मांग। क्या म्यांमार चीन की तरफ जाएगा या फिर भारत की तरफ जाएगा? वहीं दूसरी तरफ इस बार France और तुर्की टकराए। अर्दोगन बुढ़ापे में मिट्टी खराब कर रहे हैं। अर्दोगन और मैक्रोन के बीच सीधी लड़ाई होने लगी है। वहीं दूसरी तरफ ब्रिटेन ने बोला चीन पर हमला। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोगन दुनिया में मुसलमानों का नया रहनुमा बनने की कोशिश कर रहे हैं और उनके कार्यकाल के दौरान तुर्की के संबंध न सिर्फ अमेरिका से बल्कि भारत, सऊदी अरब, France और ग्रीस से भी खराब हुए हैं। लगातार वो ऐसी बोली बोलते हैं जिससे कोई भी देश दुखी हो जाएगा। शनिवार को ही उन्होंने France के एक्शन पर भड़कते हुए France के राष्ट्रपति एमुनेल मैक्रोन को दिमागी जांच करवाने की नसीहत दे दी थी, जिसके बाद France ने बड़ा एक्शन ले लिया तुर्की के खिलाफ। वैसे आपको बता दें, तुर्की और France के बीच ये टसन इन दिनों ग्रीस के समर्थन करने से और भी ज्यादा बढ़ गया है। भूमध्य सागर में फ्रांसीसी सेना की तैनाती पर जमकर गुस्सा दिखाया था अर्दोगन ने। अर्दोगन तो France पर लड़ाई भड़काने का आरोप भी लगा चुके हैं। तुर्की ने सीधे शब्दों में कहा था कि इस क्षेत्र में सेना को तैनात करके France बस तुर्की के साथ अपना तनाव और बढ़ाना चाह रहा है। अर्दोगन भूमध्य सागर के गैस और तेल से भरे क्षेत्र पर तुर्की का कब्जा करना चाहता है, इसलिए आए दिन तुर्की के समुद्री तेल खोजी सीप कभी ग्रीस तो कभी साइप्रस की जल सीमा में घुस जाते हैं। इसी को लेकर ग्रीस और तुर्की में तनाव इतना बढ़ गया है कि दोनों देशों की सेनाओं के बीच जंग के हालात बन गए थे। वहीं France समेत यूरोपीय यूनियन के कई देश ग्रीस का समर्थन भी कर रहे हैं। तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोगन दुनिया में मुसलमानों का नया मसीहा बनना चाहते हैं। ऐसे में उन्हें जहां भी मुसलमानों के खिलाफ कुछ भी दिखता है तो वो तुरंत कूद पड़ते हैं। France ने हाल ही में एक शिक्षिका की घटना के बाद मुस्लिम कट्टरपंथियों के खिलाफ एक अभियान चलाया हुआ है, जिससे अर्दोगन को France के खिलाफ जहर उगलने का मौका मिल गया है। वैसे आपको बता दें, अर्दोगन धर्म और देश प्रेम की बातें करके लोगों का ध्यान असली मुद्दों से भटका रहे हैं।
पिछले कुछ महीनों से तुर्की की आर्थिक स्थिति लगातार खराब होती जा रही है। उसकी मुद्रा का मूल्य रिकॉर्ड स्तर पर नीचे पहुंच चुका है। देश में बेरोजगारी और महंगाई के आंकड़े रोज नया रिकॉर्ड बना रहे हैं। तुर्की में पहले भी विद्रोह हो चुका है, जिसे अर्दोगन ने सेना के दम पर कुचल दिया था। ऐसे में वह इन मुद्दों का सहारा लेकर लोगों का ध्यान दूसरे मुद्दों पर केंद्रित करने की कोशिश कर रहा है। वैसे तुर्की के इस बयान के बाद France ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए अपने राजदूत को तुरंत तुर्की से वापस बुला लिया है। मैक्रोन के कार्यालय ने एक बयान जारी करके कहा कि आक्रोश और अपमान एक विधि नहीं है। अर्दोगन ने मध्य तुर्की के शहर कासेरी में एक भाषण में कहा था कि मैक्रोन कहे जाने वाले इस व्यक्ति की मुस्लिम और इस्लाम के साथ क्या समस्या है। मैक्रोन को मानसिक इलाज करवाने की जरूरत है। उन्होंने आगे कहा कि किसी राष्ट्र प्रमुख को क्या कहा जा सकता है जो धर्म की आजादी को नहीं समझता है। वैसे आपको बता दें, इतना अच्छा अच्छा भाषण देने वाले अर्दोगन ने खुद कट्टरपंथी का रास्ता अपनाया हुआ है। चर्च को वापस से मस्जिद में बदल दिया है। खुद के लिए धर्म धर्म है, दूसरों के लिए नहीं है। वहीं दूसरी तरफ भारत को घेरने के लिए चीन पिछले कई सालों से बड़े पैमाने पर पड़ोसी देशों में निवेश कर रहा है। श्रीलंका पर तो चीन का कर्ज इतना बढ़ गया है कि उसे अपना हम्बनटोटा पोर्ट लीज पर देना पड़ा और अब चीन के निशाने पर भारत का एक और पड़ोसी देश म्यांमार आ गया है। वैसे आपको बता दें, म्यांमार ने चीन का साथ छोड़ते हुए हाल ही में भारत के पदचिन्हों पर चलना शुरू कर दिया और बीआरआई प्रोजेक्ट पर रोक लगा दी। वैसे आपको बता दें, म्यांमार पर चीन का अरबों डॉलर का कर्ज है। जब चीन ने बीआरआई परियोजना शुरू करी थी तो उसने भारत को भी निमंत्रण दिया था, लेकिन भारत ने उसी समय इस परियोजना में कुछ गलत एहसास करके इस परियोजना से खुद को हटा लिया था और इसमें शामिल होने से इनकार कर दिया था। अपनी सोची समझी चाल के अनुसार म्यांमार में चीन ने खूब पैसे खर्च करे और अब जब म्यांमार इन प्रोजेक्टों को बंद कर रहा है और भारत के साथ जा रहा है तो चिढ़ा हुआ चीन उसे यह कह रहा है कि मैं, मैंने तुम्हें जितने भी कर्ज दिए हैं उन सभी की जांच होगी। यानी कि एक टाइमलाइन दे देगा चीन म्यांमार को, और म्यांमार अगर उस टाइमलाइन के अंदर पैसे चीन को वापस नहीं कर पाएगा तो उसके किसी न किसी नेवल बेस पर या किसी न किसी एयर बेस पर कब्जा कर लेगा चीन। वैसे आपको बता दें, चीन ने पाकिस्तान से भी ज्यादा म्यांमार पर निवेश किया है और सिर्फ कर्ज की समीक्षा ही शुरू नहीं कर रहा है, बल्कि म्यांमार के उग्रवादी गुटों को हथियार, मिसाइल और पैसे भी दे रहा है। वहीं बड़ी खबर निकलकर यह आ रही है कि चीन के खिलाफ सीधे मैदान में उतर आया है ब्रिटेन और भारत के साथ बड़ी तैयारी कर रहा है। चीन के खिलाफ एशिया की राजनीति में ब्रिटेन आखिर कूद चुका है। ब्रिटेन ने वैसे शुरुआत तो सीधे-सीधे शब्दों से करी है कि अगर चीन जरूरत से ज्यादा अगर धमकी देने की कोशिश करेगा तो चीन को हम उससे भी ज्यादा तनाव देंगे और उतनी ही बड़ी परेशानी खड़ी करेंगे। और चीन जितना खुद को आक्रामक बनाकर दुनिया को डराने की कोशिश करेगा, दुनिया उसे उतना ही अलग थलग छोड़ेगी। वैसे आपको बता दें, यूरोपीय यूनियन से अलग होने के बाद ब्रिटेन ने यह ऐलान करा था कि एशियाई देशों के साथ मिलकर वह अपने व्यापार को और भी ज्यादा मजबूत करेगा। और आगे बढ़ते हुए ब्रिटेन ने जापान के साथ एक मुक्त व्यापार संधि करी है। इस संधि के अनुसार जापान के सामानों पर लगने वाले टैक्स को या तो ब्रिटेन खत्म कर देगा या बहुत ही कम कर देगा। और आपको बता दें, बड़ी बात यह है कि ब्रिटेन ऐसी ही संधि भारत के साथ करने का फैसला किया है। कई मुद्दों पर मतभेद होने की वजह से ब्रिटेन ने साफ-साफ चीन को यह कह दिया है कि अब उसकी लिस्ट से चीन बाहर हो गया है और जहां भी फायदे और व्यापार की बात होगी वहां चीन को बिल्कुल ही नजरअंदाज कर दिया जाएगा। ब्रिटेन ने यह साफ कर दिया है कि एशिया में जापान, भारत और ब्रिटेन मिलकर एक नई युग की शुरुआत करेंगे, चाहे वो रक्षा का क्षेत्र हो या अर्थव्यवस्था का क्षेत्र हो या व्यापार का क्षेत्र हो, हर जगह ये तीनों देश आगे आएंगे। वैसे आपको बता दें, एशिया में इस महामारी के पहले तक भारत, वियतनाम और जापान बहुत बड़े साझेदार थे चीन के, और अब ब्रिटेन इन तीनों को तोड़कर एक नया गठबंधन बना रहा है। ऐसे में यह इतना बड़ा प्रभाव डालेगी चीन के ऊपर कि सिर्फ एशिया में ही नहीं बल्कि पूरी विश्व में उसका व्यापारिक ढांचा गिर जाएगा। वैसे आपको क्या लगता है, क्या तुर्की ही विश्व युद्ध का कारण बनेगा? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।